अस्सलाम वालेकुम, मैं Motivational Sidra हूँ और मेरा काम है ऐसे चांसेस को क्रिएट करना जो कि बज़ाहिर हम सोच भी नहीं सकते जिनके बारे में। फॉर एग्जांपल के हर तरफ अंधेरा है, उसके अंदर से भी लाइट को क्रिएट करना। ये मैं सब कुछ करती हूँ, अपने घर में करती हूँ, अपनी लाइफ में करती हूँ, अपने साथ करती हूँ। So I have named myself Motivational Sidra and I really mean it. आज मैं बड़ी डिफरेंट डिफरेंट बातें करूँगी आपसे। मैंने पिछले चंद महीनों में इंटरनेशनल लाइव्स सुनी हैं टिकटॉक पर। सो मैंने उन लाइव्स में बहुत से ऐसे कॉन्सेप्ट्स, ऐसे लफ्ज़ पहली बार ज़िंदगी में सुने। मतलब मैंने after the age of maturity वो सारे कॉन्सेप्ट्स और वो सारे लफ्ज़ जो हैं वो फर्स्ट टाइम सुने थे और मुझे बड़े सारे शॉक्स लगे थे। Seriously the word is shock, झटका। मैं हैरान होती थी कि ये सब कुछ क्या है। सो, इसलिए आज मैं आपसे ये शेयर करूँगी कि एक दफ़ा एक लाइव में होस्ट ने एक बच्चे से, एक लड़के से, फिफ्टीन प्लस था वो, उससे क्वेश्चंस रेस किए जो कि रिलेटेड टू द तालीमात ऑफ Madrasah थी। ये बड़े सेंसिटिव टॉपिक्स हैं, इसके ऊपर बात नहीं करनी, इसमें बहुत कुछ बंद है, इसको ये नहीं करना वो नहीं करना। तो फिर हम टीचर्स किस बात के लिए हैं? मतलब मैं एक टीचर हूँ, मुझे लगता है कि मैं रिस्पॉन्सिबल हूँ, I should talk about it. तो that's why I was listening कि ये क्या बात हो रही है। मैंने तो फर्स्ट टाइम वो सारे वर्ड्स सुने थे, मुझे नहीं याद कि वो लफ्ज़ क्या थे, लेकिन वो कोई बड़े प्योर उर्दू के वर्ड्स थे, बड़ी पुरानी शुस्ता उर्दू जिसे कहा जाता है। उसमें वो उस लड़के से, उस छोटे लड़के से क्वेश्चंस कर क्वेश्चंस कर रहे थे होस्ट साहब जो हैं कि बताओ कि तुम्हें मदरसे में ये पढ़ाया गया, ये पढ़ाया गया। उसमें जो चीज़ें मुझे वर्ड्स में याद रह गई हैं ना, यानी इंग्लिश में अगर उनको बोला जाए तो वो एक्स एडल्ट डिस्चार्ज के बारे में, मेल हुड के बारे में, बॉय हुड के बारे में, एडोलसेंस के बारे में, मतलब बलूगत के बारे में, वो वाले क्वेश्चंस थे जो कि बड़े बड़े सवाल होते हैं, जो कि हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा फॉरबिडन टाइप होते हैं, सेक्सुअल नॉलेज के बारे में। और एक इतनी बड़ी बात थी, मैं उसको किस तरीके से डिसेंटली आप लोगों के सामने डिस्प्ले कर सकती हूँ कि बकरी को देख के, उसके जो पार्ट्स हैं उनको देख के तुम लोगों को जिनसी जो है वो अराउजल फील होता है, तो ये भी तुम लोगों को सिखाया जाता है। तो उस लड़के ने एग्री किया। I was shocked कि ये कौन सी दुनिया है, ये क्या बातें हो रही हैं। मैंने पहली दफ़ा वो सब सुना था। और मेरे ना चंद लम्हों में ना मेरे ब्रेन में, जैसे अगर हम बोलेंगे एलिफेंट, तो मेरे ब्रेन में सबसे पहले और आपके ब्रेन में भी एलिफेंट का खाका घूमेगा। मेरे दिमाग में वो सारे मौलवी आने लगे जिनको मैंने ज़िंदगी में कहीं ना कहीं कभी ना कभी देखा है। वो जो उनकी एक लचरस सी मुस्कुराहट होती है, उनके मुंह पे एक अजीब सी चीज़ होती है, I can't explain it. सबसे पहला जो मौलवी मैंने अपनी लाइफ में देखा, जो कि बचपन में जो एक कारी साहब थे हमारी मस्जिद में, मेरे अब्बू वकील थे और उन्होंने उस कारी को मेरे सामने जाकर ना यूं करके वार्न किया था। एंड I was shocked कि किसी टीचर को आप ऐसे बात कर सकते हैं, तो कुछ तो पता होगा उनको भी। तो उन्होंने ऐसे बात की कि मेरी बेटी को हाथ नहीं लगाना, टच नहीं करोगे, सबक पढ़ाना है ऐसे पेंसिल से और इस तरह, हाथ नहीं लगाना। ये बार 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 बार। तो मुझे याद है वो जो मौलवी साहब थे ना, वो अक्सर मुझे यूं कर यूं करते थे मुझे देख के, वकील की बेटी, भाई वकील की बेटी, यानी वो बंदा जो है ना, उसका दिल करता था वो मेरे गालों को नोचे, मुझे ऑब्वियसली टच करे। ये चीज़ें बच्ची को बहुत बचपन से ही बच्चों को पता होती है, मेल फीमेल, अब तो बच्चे भी लड़के भी जानते हैं। और मेरे भी दिमाग में वो सारा जो सिनेरियो था वो घूम गया।
अब आ जाते हैं प्रैक्टिकल लाइफ की तरफ। एक वाक़या जो कि चंद महीने पहले मैंने देखा था, टिकटॉक पे बड़ा वायरल था कि माँ जो है वो ऐसे बेहोश होती है बार बार और बाप जो है वो साइड पर बैठा हुआ है, वो रो रहा है, वो दुबई पलट आदमी है और वो बता रहा है कि मेरा बच्चा पहले मौलवी साहब ने डॉक्टर के पास लेकर गए थे। मैंने पहले भी इस पर एक वीडियो बनाया हुआ है और मैं जनाब बड़ा परेशान हुआ। पहले तो मौलवी साहब ने मुझे बोला कि हल्की सी तबीयत ख़राब है। अच्छा, मैं जब वो वीडियो देख रही थी ना, मेरे लिए वो एक एक लम्हा शौक का था कि मौलवी क्यों तुम्हारे बच्चे को डॉक्टर के पास लेके गया है? Where is your wife? If you are not there, कोई तो होगा, रिश्तेदारों को छोड़ दें भाई, माँ मौजूद है, तो आपका बच्चा मौलवी के पास क्या कर रहा है? शाम तक वो ठीक नहीं हुआ था, तो फिर मैं उसको यहाँ पे वहाँ पे वहाँ पे, और फिर वो जो साथ बच्चा बैठा हुआ था, जो उस बच्चे का भाई था, मरने वाला जो बच्चा था, जो ज़्यादती के बाद मार दिया गया था, जिनसी ज़्यादती के बाद, ये उसका बड़ा छोटा भाई था, वो बड़ा था, और इस बच्चे को भी सब कुछ पता था, इसके साथ भी ज़्यादतियाँ होती थी, इसको बड़े लड़के भी हरास करते थे, वो मौलवी भी करता था। और वो क्या दुनिया थी मेरे लिए, वो मैं अपने वर्ड्स में आपको नहीं बता सकती। बहरहाल वो एक खिड़की थी, नॉलेज था, मैं गुजरी उसमें से, बड़ी तकलीफ में से गुजरी, लेकिन एक चीज़ सीखी कि ये है। अब उस उस वाक़े को पहले मैं देख चुकी थी, उसके बाद ये लाइव मैं सुन रही थी, इसलिए मैंने प्लान किया कि इसके बारे में तो बहुत सी बात होनी चाहिए। अब मेरा टॉपिक है कि क्या हमारे बच्चे Madrasah में महफूज हैं। एक तो क्लास वो होगी जो कहेगी कि ये तो कुफ्र पर बात हो रही है कि तुम अब हमारे बच्चों को Madrasah जाने से रोक रही हो। चले उस क्लास को छोड़ देते हैं, आप और मैं बात करते हैं, आप और मैं जो चंद किताबें पढ़ के खुद को पढ़ा लिखा तसव्वुर करते हैं, तो क्या सोचते हैं आप ऐसे माँ बाप के बारे में जिनके बच्चों के साथ ये सब कुछ हुआ और उन्होंने घर आकर नहीं बताया? क्यों नहीं बताया? क्या वो बच्चा चोर था? क्या वो बच्चा गलत था? या वो पेरेंट्स ही इस काबिल नहीं थे कि वो अपने बच्चों को एज it is accept कर सकते? फॉर एग्जाम्पल, एक बच्चा अगर कीचड़ में गिर गया है या एक बच्चे से गलती हो गई है, झूठ बोल दिया उसने आके घर पे, तो क्या आप उसको छितरो छितरी कर देंगे या मार देंगे उसको जान से, या वो जो हिस्सा उसका कीचड़ वाला है वो काट के फेंक देंगे? ऑब्वियसली आप उसकी डेंटिंग पेंटिंग करेंगे ना, जितनी अक्ल आपके अंदर है उसके मुताबिक। मैं तो इस हक पे नहीं हूँ कि डेंटिंग पेंटिंग की जाए, बच्चे को एज it is उसके नॉलेज के अकॉर्डिंग डील किया जाए, बड़े प्यार से, बड़ी इज्जत से सबसे पहले, क्योंकि बच्चा बिल्कुल वही है जो मैं खुद हूँ। So I take it differently, मुझे नहीं पता आप लोग कैसे लेते हैं, लेकिन बैक टू द पॉइंट, Madrasah में जो पेरेंट्स अपने बच्चे को भेज रहे हैं वो अपने बच्चे का चार्ज इस हद तक उस मौलवी को दे रहे हैं। जैसे सबसे पहले मैंने अपने फादर की मिसाल दी कि उन्होंने यूं करके वार्न किया, हाथ नहीं लगाना मेरी बेटी, और फिर उस बंदे की, उस मौलवी की चीचियां भी मैंने आपको बताई जो उसको मुझे देख के आती थी मुझ पर। He wanted to touch me, he wanted to do that, but he was unable to do. क्यों? क्योंकि दूसरी तरफ पावर थी। अब जहाँ पावर नहीं होती, मेरे घर में जो मेड काम करती है उसके पांच बच्चे हैं और दो लड़कियाँ हैं, उनमें से तीन लड़के हैं, तीनों लड़के Madrasah में जाते हैं। और मैंने उससे ये बातें भी बताई, ये अपने प्रीवियस वीडियो में भी मैंने सब कुछ शेयर किया और उसका जवाब भी मुझे कभी नहीं भूल सकता। उसने कहा कि बाजी वो रोटी गिन के आंदे ने, मीन्स वो रोटी लेकर आते हैं वहाँ से। तो चक्कर क्या है रोटी का? अब यहाँ पे भी we are bound to close this topic, क्योंकि उसको रोटी मैं तो प्रोवाइड नहीं कर रही, मैं तो कर नहीं रही और कर भी नहीं सकती फिलहाल। तो फिर क्या बचता है मेरे पास? मेरे पास फिर आप लोग बचते हैं, मैं और आप, वो लोग जो चंद किताबें पढ़ के खुद को पढ़ा लिखा तसव्वुर करते हैं। हम लोग इसके बारे में कब बात करेंगे? मैंने लाइव देखा है, कवरेज करते हुए फुटेज देखा है इसका कि सारे लोग जो है, मीडिया बैठा हुआ है, बहुत सारे पुलिस मैन बैठे हुए हैं और एक मौलवी साहब जो है वो अपने बारे में बता रहे हैं कि जब मैंने ये किया, दरामती से उन्होंने एक बच्चे को मारा, ज़्यादती करने के बाद ऊपर छत से गिरा दिया और उसके बाद उसको ऊपर ले जाकर ज़िबा कर दिया। और वो ये बोल रहे थे कि मैं जब ये कर रहा था मेरे अंदर शैतान आ गया था, मुझे मेरी अकल पर पर्दा डाल दिया था शैतान ने। और सब लोगों ने देखा कि वो मौलवी आज़ाद हो गया।
वो आज भी ज़िंदा है, आज भी वो यही सब कुछ कर रहा होगा और वो आज़ाद है। मैं इसलिए आई हूँ कि मैं अपने बच्चों को तजवीद से कुरान पढ़ाती हूँ, घर में पढ़ाती हूँ। मेरे बच्चे घर में पढ़ते हैं और ट्रस्ट मी रोज़ का सिर्फ सात मिनट, पाँच मिनट, चार मिनट, कभी कभी दो मिनट, क्योंकि बच्चे बड़े बड़े क्विक लर्नर हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो क्या जाता है घर के अंदर पढ़ाने से, मेरी तो कोई शान कम नहीं हुई, बल्कि मेरे घर के बिल्कुल सामने बहुत अच्छा, बहुत ही पढ़े लिखे लोगों का एक घर है, वहाँ पर फ्री ऑफ कॉस्ट सौ डेढ़ सौ बच्चा वहाँ पर इकट्ठा होता है। पूरा समझ लें कि ये जो यूनिट है सारा वहाँ पर ही जाता है। मैं फिर भी नहीं भेजती, क्योंकि वहाँ पर बच्चे जाएंगे डेढ़ से दो घंटे के लिए, मेरी नज़रों से वो डेढ़ से दो घंटे एक्स्ट्रा ओझल रहेंगे। तो ये सब कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी से रिलेटेड है। So I am responsible for my kids. जाते जाते सिर्फ इतना कहूँगी कि बहुत साल हो गए हमें ब्लेम गेम्स को खेल के अपने आप को सेटिस्फाई करते हुए। ये फेक सेटिस्फैक्शन है, ये बिल्कुल भी ट्रू नहीं है। तो इसके ख़िलाफ़ स्टैंड जल्दी ले लें, क्योंकि इससे पहले पहले कि बच्चा अपने दिमाग में चंद काली यादें, क्योंकि वो जो लाइव स्ट्रीम है ना जिसके बारे में आपसे बात कर रही हूँ, I I can not tell you कि उसमें मैंने क्या क्या सुना था, वहाँ पर क्या क्या होता है मदरसों में, यानी होता ही है, होता ही है एंड नोबडी टेल्स you. ये चीज़ मैंने फर्स्ट टाइम जब सुनी थी ना, तब मैं लेक्चररशिप में थी, यानी तब मैं लेक्चरर बन चुकी हुई थी जब मैंने फर्स्ट टाइम ये बात सुनी थी, एंड I was shocked कि हैं ऐसे होता है मदरसों में। और हमारे ही एक बहुत मोतबर फैमिली मेम्बर ने ये बताया था कि हाँ ये होता है, and that's why I am not going to send my children in this type of madrasah. और अगर मैं ऐसा कभी ज़िंदगी में करूँगा तो मैं खुद को बहुत ज़्यादा कमज़ोर महसूस करूँगा। तो आजकल की रेपुटेशन के बारे में जितना मुझे उनके बारे में पता है, उनके बच्चे माशाल्लाह से घर के अंदर उन्होंने फीमेल टीचर, कुरान टीचर लगवाई हुई हैं। कोई किसी भी हद तक अफोर्ड कर सकता है वो ज़रूर करे, लेकिन please stop blaming others for your own faults. अपने बच्चों को अगर आप खुद टैकल नहीं कर सकते तो उनके मरने के बाद बेहोश होना या लोगों को बयानात देना कि हमने तो बहुत कोशिश की, कोई कोशिश नहीं की हमने। हमने अगर कोशिश की होती तो बच्चा हमें अपने दिल की हर बात आकर बता रहा होता, या एटलीस्ट वो सारी बातें जहाँ पर उसको नज़र आता कि हम फ्लेक्सिबल हैं। आप अपने कीमती वक्त में से मुझे वक्त देते हैं। Thank you so much, bye.